कि ये भूमि सिंचाई विभाग उत्तर प्रदेश की है। बुलडोजर चलाया गया, वो ये सब है। ये देखिए, यहाँ से बुलडोजर आया अंदर, बुलडोजर के द्वारा कार्रवाई कर दी गई है। ये देखिए जो एक्शन लिया गया है योगी सरकार का, उसका नतीजा देखिए। ये देखिए मेरे पीछे जो मलबा पड़ा है, मेरे पीछे जो टेंट वगैरह उखाड़ दिए गए हैं, तोड़ दिए गए हैं, यही वो कार्रवाई है जो सवेरे चार बजे उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा, उत्तर प्रदेश पुलिस के द्वारा जो बुलडोजर चलाया गया, वो ये सब है। ये देखिए, ये देखिए यहाँ पर पूरी तरीके से पहले टेंट बना रखा था, लोग यहाँ रह रहे थे। ये देखिए रजाइयाँ, लोगों के कपड़े हैं, जो कि योगी सरकार के द्वारा पूरी तरीके से तहस नहस कर दिया कि ये जो ज़मीन थी सिंचाई विभाग की, जिस पर ये कब्जा कर रखा था, अवैध कब्जा कर रखा था पुरानी कुछ सरकारों की वजह से और Delhi में मौजूदा सरकार की वजह से। ये देखिए पूरी यहाँ पर देखिए एक और यहाँ पे बोर्ड लगा हुआ है। ये देखिए इस बोर्ड को देखकर आपको हमारी पुरानी वीडियो याद हो गई होगी कि हमने यहीं पर वो कवरेज की थी। यहाँ पर जो इनके टेंट लगे हुए थे, पर जो पीछे जो जगह है जहां अरविंद Kejriwal की सरकार की तरफ से टेंट लगाए हैं, वहां पर टेंट नहीं थे। अभी से दो तीन महीने पहले की बात देखेंगे आप तो पूरे में टेंट थे इन रोहिंग्याओं के पूरे में। और ये देखिए चेतावनी लिखी हुई है, यहाँ लिखा हुआ है कि जनसाधारण को सूचित किया जाता है कि ये भूमि सिंचाई विभाग उत्तर प्रदेश की है। इस भूमि पर किसी भी प्रकार का क्रय विक्रय अथवा निर्माण करना, मलबा डालना पूर्ण तथा अवैध एवं दंडनीय अपराध है। इसका उल्लंघन करने वालों के विरुद्ध कठोर कार्रवाई की जाएगी। साफ साफ कड़े शब्दों में चेतावनी लिखी गई है यहाँ पर। उसके बावजूद भी मौजूदा सरकार की वजह से, पुरानी सरकारों की वजह से ये सिंचाई विभाग की ज़मीन जो थी, ये जो Rohingya हैं इनके अंडर कर दी गई, इनका घर बना दिया गया, सिर्फ और सिर्फ एक वोट बैंक के चलते कि जो ज़मीन के ऊपर चेतावनी लिखी हुई है, कहा भी गया है कि इस ज़मीन पर किसी भी तरीके का निर्माण करना, मलबा डालना, किसी भी तरीके की चीज़ करना दंडनीय अपराध है। पर उसके बावजूद भी देखिए क्या हाल है। यहाँ पर मेरी एक लड़के से बात की हुई, उसने कहा कि हम तो अरविंद Kejriwal की सरकार के टाइम पर ही यहीं पर आए हैं। ये देखिए, ये देखिए यहाँ से बुलडोज़र आया अंदर और यहाँ पे देखिए पत्थर वगैरह नर्म सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। ये देखिए बुलडोज़र के द्वारा कार्रवाई कर दी गई है योगी सरकार के द्वारा। जो एक्ट अब जो लिया गया है एक्शन वो साफ, ये देखिए जो एक्शन लिया गया है योगी सरकार का, उसका नतीजा देखिए। ये नतीजा है एक सरकार का जो कह रही है कि उत्तर प्रदेश में की जो ज़मीन है, सिंचाई विभाग की जो ज़मीन है, उस पर हम किसी का कब्जा रहने नहीं देंगे, रोहिंग्याओं को हम यहाँ से हटाएंगे। और उन्होंने अपना रैन बसेरा कहीं भी है जहाँ वो देखना पड़ेगा। और वहाँ देखिए इसके आगे जो हमने वो दिखाया था, वो यहाँ से अरविंद Kejriwal के संरक्षण में पूरी तरीके से ज़मीन दे दी गई है, पूरी तरीके से व्यवस्था कर दी गई है उन्हीं रोहिंग्याओं को जिनको यहाँ से योगी सरकार के द्वारा हटाया गया, जिन रोहिंग्याओं के ऊपर बुलडोज़र चलाया गया, जिन लोगों के ये जो टेंट लगे हुए थे, जिन टेंटों को हटाया गया, अरविंद Kejriwal ने फिर से यहाँ से टेंट उठा के फिर से टेंट लगवा दिए गए। ये देखिए, ये है Delhi सरकार का हाल। तो ये देखिए, ये है एक फ़र्क और यहाँ पर आपको चीज़ें फ़र्क दिखाई दे रही हैं। काफ़ी बार हमने अरविंद Kejriwal को फ़र्क समझाते हुए देखा होगा कि वो ये बोलते हैं कि Delhi में फ़र्क है और और राज्यों में इतना फ़र्क है। तो यहाँ देखिए फ़र्क साफ दिखाई दे रहा है। रोहिंग्यों के द्वारा जो ज़मीन पे कब्जा कर रखा था उसको योगी सरकार के बुलडोज़र द्वारा खाली करवा दिया चुका है। ये देखिए पूरी जो ज़मीन है उसमें बुलडोज़र चल चुका है। सवेरे चार बजे योगी सरकार की तरफ से कहा गया था कि जो हमारी थोड़ी सी भी ज़मीन रोहिंग्याओं ने कब्जा रखी है, भूमाफियाओं ने कब्जा रखी है, उससे हम ज़मीन को वापस लेके रहेंगे। और दूसरी तरफ अरविंद Kejriwal का मॉडल देखिए, उन्हीं रोहिंग्याओं के लिए बड़े टेंट लगाए गए हैं, बारिश से बचाने के लिए लोहे की रॉड भी लगा रखी है, टेंट लगा रखा है और टेंट के नीचे और भी टेंट हैं कि लोगों को किसी भी चीज़ों की दिक्कत ना करना पड़े। Delhi की जनता के पास पानी नहीं है, Delhi की जनता के पास बिजली नहीं है, बिजली है तो बिल दस दस हज़ार रुपए के आ रहे हैं। पर जो यहाँ मेरे पीछे रोहिंग्या हैं, जब हमने उनसे बात की तो उन्होंने कहा कि पानी की सुख सुविधाएं हमें मिल रही हैं, अरविंद Kejriwal की तरफ से पूरे दिन लाइट आ रही है, लाइट रोहिंग्यों के घर में पूरे दिन आ रही है। और Delhi की जो जनता है वो चार घंटे लाइट के ऐसे कट जाते हैं जैसे कि वो बिल का, बिजली का बिल ही नहीं दे रहे हैं। पानी उनके घर में ऐसा आ रहा है कि लोग पानी पीने के लिए तरस रहे हैं कि आए खाए आखिरकार अरविंद Kejriwal को हमने वोट क्यों दिया। अगर यहाँ पे हम रोहिंग्याओं की बात करें तो उनकी जो शान है, उनकी जो ठाठ है वो अलग है। ये जो टेंट दिए गए हैं, ये जितने भी टेंट जो रंग बिरंगे आप टेंट देख रहे हैं, ये भी अमानतुल्लाह खान अरविंद Kejriwal की तरफ से दिए गए हैं। और जो नीली पन्नी के नीचे, नीली पन्नी शेल्टर की तरह दी गई है इन लोगों के लिए, क्योंकि इस टाइम पे मानसून आ चुका है Delhi में, बरसात के दिन है, तो बरसात ना लग जाए अरविंद Kejriwal के सगे रोहिंग्याओं को, तबीयत ना खराब हो जाए, उसके लिए पूरी तरीके से व्यवस्था यहाँ पर कर दी गई है। और यहाँ पर देखिए योगी सरकार का जो मॉडल है, उनका जो ये कहा था कि हम अपनी ज़मीन को वापस लेके रहेंगे, तो पूरी ज़मीन पे बुलडोज़र चल चुका है। जो दो दशमलव छः एकड़ ज़मीन थी वो पूरी तरीके से योगी सरकार की तरफ से खाली करा ली जा चुकी है। केंद्र सरकार का भी आपको वो बात याद होगी कि केंद्र सरकार ने भी अर्जी लगाई थी और सुप्रीम कोर्ट में भी इस बात को कहा था कि Rohingya हमारे देश के लिए बड़ी समस्या है, Rohingya हमारे देश की स्वतंत्रता के लिए और हमारे देश की सुरक्षा के लिए एक बड़ा मुद्दा है। दूसरी तरफ हमारे देश का विपक्ष हो या फिर Delhi की सरकार हो, वो इन्हीं रोहिंग्याओं को रहने के लिए शेल्टर देती है, खाने के लिए खाना देती है। और तो और जब हमने इन लोगों से बात की तो जहाँ पर अरविंद Kejriwal की तरफ से फ्री पानी नहीं दिया जा रहा, बिजली नहीं दी जा रही, इन रोहिंग्याओं को यहाँ पर कूलर दिए जा रहे हैं, खाना बनाने के लिए बर्तन दिए जा रहे हैं। ये है अरविंद Kejriwal का मॉडल और ये है वो अरविंद, अरविंद Kejriwal की नीतियाँ कि Delhi सरकार के द्वारा Delhi के लोगों के लिए नहीं बल्कि इन रोहिंग्याओं के लिए, म्यांमार बर्मा से आए हुए लोगों के लिए दी जा रही हैं। क्या अरविंद Kejriwal को नहीं पता कि ये लोग कितने ज़्यादा खतरनाक हैं, कितने? और एक और बात, एक तरफ तो ये हमारे देश में आकर रह रहे हैं, हमारे देश की ही एक ऐसी सरकार है जो इन लोगों के लिए शेल्टर दे रही है। और दूसरी तरफ इन लोगों से जब हमने सवाल करना स्टार्ट किए, जब हमने इनसे पूछा कि सरकार की तरफ से किस तरीके की सुविधाएं दी जा रही हैं, तो ये हम पर ही चौड़े होते हैं और हमसे कहते हैं कि चले जाओ यहाँ से, निकल जाओ यहाँ से। इस तरीके की भाषा का इस्तेमाल ये लोग हमारे लिए करते हैं, जैसे कि हम इनके देश में जाकर रिपोर्टिंग कर रहे हैं, हम इनके म्यांमार में जा रहे हैं, हम इनके बर्मा में जा रहे हैं। भारत देश जो कि हमारा देश है, हमारे पूर्वजों का देश है, हमारे पूर्वजों ने इस देश को आज़ादी के लिए अपना खून बहाया था और आज ये बाहर से आए हुए लोग, ये चंद रोहिंग्ये जिस तरीके से हमारे देश पर अपना कब्जा मानकर बैठे हैं, आज वो हमें आज अपना अपना काम नहीं करने दे रहे, हमें अपनी रिपोर्टिंग करने नहीं दे रहे और हमसे ये कह रहे हैं कि हमें ऊपर के अधिकारियों ने मना कर रखा है कि हम आपके सामने कुछ नहीं बोलेंगे, आप यहाँ से चले जाइए, आप हमसे किस तरीके के सवाल कर रहे हैं। अब ये चीज़ हो गई है कि ये जो रोहिंग्या हमारे पीछे हैं, इनसे किस तरीके के सवाल किए जाएं। क्या इनसे ये पूछा जाए कि आपको पक्का मकान चाहिए? क्या इनसे ये कहा जाए कि प्रधानमंत्री योजना के तहत तुम्हें घर दिया जाएगा? ना इनके पास डॉक्यूमेंट है, ना इनके पास हमारे देश में रहने का कोई भी अधिकार, पर उसके बावजूद भी अरविंद Kejriwal की सरकार की तरफ से पूरे ठाट बाट दिए जा रहे हैं, टेंट दिया जा रहा है, बिजली दी जा रही है, पानी दी जा रही है, कपड़े दिए जा रहे हैं, अमानतुल्लाह खान की तरफ से दस दस हजार रुपए दिए जा रहे हैं। और दूसरी तरफ ये कहते हैं कि Delhi सरकार Delhi जनता के लिए सब कुछ कर रही है। जहां पर हमने एक एक रिपोर्ट आपको दिखाई है कि जहां पर Delhi के लोग पानी के लिए तरस रहे हैं, पानी उनके घर पे नहीं आ रहा और घर में जो पानी आ रहा है वो गंदा आ रहा है। और शुरुआत में हमने दिखाया था कि यहाँ पर Delhi जल बोर्ड का टैंकर खड़ा हुआ था अरविंद Kejriwal की तरफ से, जहाँ पर पूरे देश की सरकारें हैं या फिर हमारे देश की सरकार हो, प्रधानमंत्री हो, जनता हो, वो बखूबी जानती है कि रोहिंग्या हमारे देश के लिए कितनी बड़ी समस्या है। तो दूसरी तरफ अरविंद Kejriwal जैसे लोग इन लोगों के लिए बसा कर Delhi में और शेल्टर दे रहे हैं और ये कह रहे हैं कि योगी सरकार की ज़मीन से अगर तुम्हें हटा दिया गया तो आइए Delhi में तुम्हारे लिए स्वागत है, Delhi के लिए लाल कारपेट बिछा रखा है Delhi सरकार के द्वारा। और ये लोग आज हमें अपना काम करने से रोक रहे हैं, आज ये हमारे सवालों का जवाब नहीं दे रहे और हमसे कहते हैं कि यहाँ से चले जाइए, जैसे कि ये जो ज़मीन है ये इनके पुरखों ने इनके लिए खरीद के दी है और हमारा आना यहाँ पे बैन है। और सबसे रोचक बात एक ये है, आपको हंसी भी आएगी, आपको गुस्सा भी आएगा, Delhi की सरकार की तरफ से Delhi की जनता को फ्री का लालच दिया गया। 2020 में चुनाव हुए, 8 फरवरी को वोटिंग हुई, 12 फरवरी को फिर से मुख्यमंत्री बन गए अरविंद Kejriwal. पर एक बात सुनिए, यहाँ पर जो Delhi की जनता, अब जो लेडीज़ें हैं जो वो ऐसे करके बिल दिखाती हैं, लोग कहते हैं हमारा तो पंखा ही चल रहा था, हमारा तो बीस हज़ार रुपये का बिल आया, हमारा तो अट्ठारह हज़ार का बिल आया। पर जब हम इन रोहिंग्याओं के पास आए तो इनकी तरफ से कहा गया, हमें एक बिजली वाला भी मिला और उस बिजली वाले ने कहा कि एसडीएम की तरफ से पूरे ऑर्डर मिल चुके हैं हमें, हमारी कंपनी के लिए कहा गया है कि अगर इन रोहिंग्याओं को अगर किसी तरीके की समस्या होती है, जो कूलर Delhi सरकार की तरफ से दिए जा रहे हैं, जो बिजली Delhi सरकार की तरफ से दी जा रही है, अगर लोगों को किसी तरीके की समस्या का सामना करना पड़ रहा है तो एक बिजली वाला भेज रखा है यहाँ पर कि किसी को भी किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम ना हो। अब बात ये भी है कि एसडीएम इस तरीके के ऑर्डर दे रहा है एक बिजली वाले के लिए कि जाइए इन रोहिंग्याओं को किसी भी चीज़ की समस्या ना हो जाए, समस्या भी हो जाए, Delhi की जनता कितने भी बिल भरे, पर इनका जो पूरे चौबीस चौबीस घंटे बिल आ रहा है, इनका जो पानी की सुविधा दी जा रही है, Delhi की जनता तो पानी के टैंकर के लिए सवेरे आता, शाम को नहीं आता, फिर दो तीन दिन बाद आता है। जहाँ एक तरफ Delhi की जनता के पास टैंकर नहीं पहुँचता पानी का, यहाँ पर पानी की व्यवस्था कर रखी है, फ्री पानी, बिजली दी जा रही है, बर्तन दिए जा रहे हैं, टेंट दिए जा रहे हैं, कूलर दिए जा रहे हैं, और सबसे बड़ी बात कि बिजली ठीक करने वाला कारीगर भी दिया जा रहा है, शेल्टर दिए जा रहे हैं। ये देखिए, अगर मैं कैमरामैन से कहूँ जूम करके दिखाए तो वो देखिए बिजली मैन अपना काम कर भी रहा है, बिजली वाले। और वो जो बिजली वाला है जो अब बिजली का काम यहाँ पर संभाल रहा है कि किसी रोहिंग्या को गर्मी ना लग जाए, कूलर ना ख़राब हो जाए, लाइट ना चली जाए कहीं, उस सारी सुविधाओं के लिए एसडीएम की तरफ से खास ऑर्डर दे रखे हैं यहाँ बिजली ठीक करने के लिए। वो देखिए, Delhi की जनता के बारे में नहीं सोच रहे हैं ये अरविंद Kejriwal, जो यहाँ पर इन लोगों के लिए, रोहिंग्याओं के लिए सोच रहे हैं। ये देखिए पीछे वो लाल टी शर्ट में जो लगा हुआ है वो बिजली मैन है। यहाँ पर रोहिंग्याओं के लिए डेढ़ महीने से लगा रखा है कि यहाँ जितनी भी बस्तियाँ हैं, जितने भी लोग जो यहाँ रहते हैं, उन लोगों के लिए किसी चीज़ की समस्या ना हो जाए। अरविंद Kejriwal ना Delhi के लिए सोचते हैं, ना Delhi की जनता के लिए सोचते हैं, तो वोट बैंक के लिए कि अगर फिर से मुख्यमंत्री बनना है तो Delhi की जनता तो फ्री के लालच में आ गई, फ्री की जनता फिर से, क्योंकि काठ की खड़ाई बार बार नहीं चढ़ती है। तो अरविंद Kejriwal शायद इस बात को समझ गए हैं और Delhi की जनता भी समझ रही है, पर काम कौन आएगा? ये वोट बैंक। ये देखिए, Delhi की जनता से प्यार नहीं है, वोट बैंक से प्यार है, रोहिंग्याओं से प्यार है, म्यांमार और बर्मा से आए हुए लोगों से प्यार है जो यहाँ बसे हुए हैं। और Delhi की जनता के लिए तो कुछ नहीं है, पर यहाँ पे पूरी भरपूर सुविधा दे रखी है अरविंद Kejriwal की सरकार की तरफ से। अब हम आपको ये भी दिखाएंगे, जब हमने इनसे बात की तो लोगों की तरफ से किस तरीके से कहा गया कि अमानतुल्लाह खान भी आए, उनने पैसे भी दिए, और जो यहाँ के आसपास के समर्थक हैं, आप समर्थक जो सपोर्टर हैं आपके, जो यहाँ आसपास रहते हैं, जो अमानतुल्लाह खान को बड़ा भाई मानते हैं या फिर कहते हैं कि अमानत कि सही काम कर रही है अरविंद Kejriwal की सरकार, वही आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता बकरीद के मौके पर यहाँ पर इन लोगों के लिए खाने पीने की व्यवस्था करने आए थे। वो खाना लेकर आए थे, वो लेकर आए थे बकरा ईद पे जो जो भी चीज़ें हैं, गोश्त वगैरह जो भी चीज़ें हैं वो लेकर आए थे इन लोगों के लिए। क्या हमारे देश में और जगह गरीबी नहीं है? क्या Delhi में और भी ऐसी जगह नहीं है? जामा मस्जिद के बाहर जाके देखिए, अगर आपको अपने मुस्लिम भाइयों के लिए बांटनी है चीज़ें या फिर और लोगों के लिए बांटनी है, तो वहाँ पर भी तमाम सैकड़ों ऐसे लोग हैं, गरीब लोग हैं। सड़कों पर चले जाइए, फ्लाईओवर के नीचे सो रहे हैं लोग, उनके पास जाइए कि इनके पास तो टेंट है, बिजली है। फ्लाईओवर के नीचे सोते हुए लोगों के पास ना टेंट है ना बिस्तर है। अगर मदद करनी है तो उन लोगों के लिए कीजिए। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता ईद के मौके पर यहाँ खाने पीने के लिए आ रहे हैं। अगर बात करें कि रैन बसेरे को लेकर जिस तरीके से बड़ी बड़ी बातें करते हैं अरविंद Kejriwal, तो रैन बसेरा आप देख लीजिए, कहीं पर चली जाइए टीन डली होगी और वहाँ पर एक साथ लोग पड़े होंगे और तकिया उनके पास ना खाने की व्यवस्था होगी ढंग से ना रहने की, बस एक तकिया पड़ा होगा जहाँ व्यक्ति सो रहा होगा और वो है अरविंद Kejriwal का रैन बसेरा। पर यह देखिए, ये है फाइव स्टार होटल वाली सुख सुविधाएं अरविंद Kejriwal के द्वारा रोहिंग्याओं के लिए। अलग अलग एक एक टेंट है बाकायदा हर एक रोहिंग्या का। जैसे कि फाइव स्टार होटल में जाते हैं तो उनका एक रूम है। रैन बसेरे में लोगों के पास तकिया नहीं है, कंबल, वहाँ पर उन्हें खटमल काट रहे हैं, पर यहाँ पे वीआईपी सुविधा दी जा रही है अरविंद Kejriwal के खास मेहमानों के लिए, जो हमारे देश पर ही रहकर कब्जा करना चाहते हैं, जो हमारे ऊपर ही चढ़कर हमसे बोलते हैं कि भैया तुम यहाँ पे काहे आए हो, तुम यहाँ से चले जाओ, जैसे कि ये हमारा देश नहीं है। अरविंद Kejriwal म्यांमार के हो गए हैं और म्यांमार की जनता अरविंद Kejriwal की हो गई है और हम हो गए हैं यहाँ पर बाहर से आए हुए लोग के हमें यहाँ रिपोर्टिंग करने का मौका नहीं दे रहे हैं लोग। और हमसे कह रहे हैं, छोटे छोटे बच्चों को भी ऐसा सिखा रखा है, बड़े अधिकारियों की तरफ से ऑर्डर दे रखे हैं कि अगर मीडिया आए तो मीडिया के सामने कुछ नहीं बोलना, अगर वो तुम्हारे फेवर की बात भी कर रही है तो भी मत बोलना, क्योंकि वो सच्चाई दिखाएगी। सच्चाई भी क्या है, जो देश हमारे देश में बाहर से लोग आए हुए हैं वो बाहर से ही रहेंगे। कोई कितना भी अच्छा बन जाए, चाहे कोई कितनी भी चापलूसी कर ले, वो ये नहीं कह सकता कि म्यांमार या फिर रोहिंग्यों को हमारे देश में रहने का अधिकार है और लोगों को ये अधिकार ही लेके पैदा हुए हैं, ऐसा कुछ नहीं है। पर उसके बावजूद भी बड़े अधिकारियों की तरफ से ऑर्डर, अमानतुल्लाह खान की तरफ से ऑर्डर, आम आदमी पार्टी की तरफ से ऑर्डर कि किसी से कोई बात नहीं करनी। और बच्चों बच्चों को ऐसी चीज़ें सिखा रखी हैं कि अगर कोई मीडिया वाला आए तो उसे बदतमीजी करिए और उसे गेट से ही रवाना कर दीजिए, क्योंकि अरविंद Kejriwal के द्वारा जो सुविधाएं दी जा रही हैं वो किसी और को पता ना चल जाए, क्योंकि अगर पता चल गया तो अरविंद Kejriwal के ऊपर जो बचा कुचा भरोसा है वो भी जनता का टूट जाएगा और अगली बार मुख्यमंत्री बने ना बने। तो इन्हीं लोगों का सपोर्ट है अरविंद Kejriwal के लिए। अभी इतनी मात्रा में है, भी और भी ज़्यादा मात्रा में चाहते होंगे अरविंद Kejriwal तो और भी सुख सुविधाएं Delhi की जो ज़मीन है, Delhi की जनता का जो टैक्स का पैसा है वो इस तरीके से लुटाया जा रहा है अरविंद Kejriwal के द्वारा। अरविंद Kejriwal Delhi में सबसे राजधानी है हमारे देश की, जो हमारे देश की पहचान को बताती है। और ये देखिए हमारी राजधानी का हाल, जहाँ पर जनता के लिए सुख सुविधाएं नहीं हैं, रोहिंग्याओं के लिए सुख सुविधाएं हैं। रोहिंग्याओं के लिए टेंट है, रोहिंग्याओं के लिए बिजली है, पानी है और सारी सुख सुविधाएं हैं उन लोगों के लिए।